रहे हेमंत बाबू मेरे, उन्होंने कहा कि जयप्रकाश जी मैंने देखा है आपके पास जो योग्यता है, जो क्षमता है, तो हमें तो ऐसा ही व्यक्ति चाहिए जो लोकसभा जाए और बात रखे। इसलिए हम तो चाहते हैं कि आप झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल हो जाइए और शामिल होकर के चुनाव लड़िए। कि जब हेमंत बाबू ने जयप्रकाश जी को भेजा है कि आप चुनाव लड़ेंगे, वो करेंगे, उनका बात कभी टलता नहीं है। वो एक मजबूत विराट व्यक्तित्व के धनी व्यक्ति हैं और उनके बातों पर सभी को भरोसा है, विश्वास है और मुझे भी विश्वास है। और इंडिया गठबंधन ने अभी तक ये नहीं कहा है कि किस सीट से कौन लड़ेगा, किस सीट को हमने किसको दिया है। तो ना तो हेमंत बाबू ने कहा, ना उनके प्रतिनिधि ने कहा। जो माले ने अपना प्रत्याशी दिया है, इंडिया गठबंधन ने प्रत्याशी नहीं दिया है। लेफ्ट को एक देना था, यहाँ तो लेफ्ट तो आठ नौ नौ प्रत्याशी दे दिए, आठ तो सीपीआई दे दिया, एक माले दे दिया, तो नौ प्रत्याशी दे दिए, तब उसको फिर सीट शेयरिंग का मामला कहाँ उठता है, मामला ही खत्म हो जाता है। और
loksabha chunav 2024 की घोषणा हो चुकी है और घोषणा होने के बाद से झारखंड की अगर हम बात करें तो एक तरफ भाजपा ने अपने सभी प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है, वहीं दूसरे तरफ इंडिया अलायंस के तरफ से धीरे धीरे प्रत्याशियों की घोषणा हो रही है। लेकिन बीते दो से तीन दिन पहले कोडरमा सीट पर जब बगोदर के जो माले से विधायक हैं विनोद सिंह, उनके नाम की घोषणा हुई तो उसके बाद गांडे के जो पूर्व विधायक थे जयप्रकाश वर्मा, उनके तरफ से एक बयान आया। बयान था कि ये माले का प्रत्याशी है, इंडिया अलायंस का प्रत्याशी नहीं है। और इनके अलावा जयप्रकाश वर्मा कोडरमा सीट से लगातार अपनी दावेदारी पेश करते आ रहे हैं। फिलहाल हमारे साथ जयप्रकाश वर्मा मौजूद हैं। ये जो कोडरमा लोकसभा सीट है, आपने भी एक तरफ से दावेदारी पेश की और एक तरफ से माले ने प्रत्याशी की घोषणा कर दी, इस पर आपके तीखे बयान भी आए थे, कैसे देख रहे हैं इसको?
जैसा कि ये जो चुनाव है और इस चुनाव को कैसे जीता जाए, इसी पर इंडिया गठबंधन काम कर रहा है। राहुल गांधी जी ने भी पहले कहा था कि जहां हमारे जिताऊ प्रत्याशी होंगे हम उसी को कैंडिडेट बनाएंगे। उसके अलावा हमारे झारखंड के संयोजक माननीय पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren जी थे, उन्होंने कहा था कि जहां जो जीतेंगे हम उसको प्रत्याशी बनाएंगे। और ये बातें हुई है। और आज जो कोडरमा लोकसभा क्षेत्र में जो जनता का डिमांड है, इंडिया गठबंधन की तरफ से जो मांग है, हर एक बच्चा, हर एक नौजवान, हर बस्ती, हर गांव, हर टोला, हर शहर, हर नगर में लोगों की मांग है कि हमें इस चुनाव को जीतने के लिए जयप्रकाश वर्मा चाहिए। भले मैं ये खुद बोल रहा हूँ, परंतु इस बात की सच्चाई है। इस बात के लिए <clears throat> आप सर्वे करा सकते हैं, सर्वे लगातार लोग कर रहे हैं, मीडिया लगातार घूम रही है, सरकार अभी हमारी यहाँ पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की चल रही है, सरकार के इंटेलिजेंस के लोग काम कर रहे हैं, तो कोई भी ये रिपोर्ट ला सकता है और लाना चाहिए। तो ये तो मैंने बताया कि भाई चुनाव में जो बातें कही गई थी। और ये दूसरा महत्वपूर्ण बात ये है, और मैंने इसलिए भी जो आपने प्रश्न किया, मैं इसका इसलिए भी मैंने खंडन किया कि इंडिया गठबंधन ने अभी तक ये नहीं कहा है कि किस सीट से कौन लड़ेगा, किस सीट को हमने किसको दिया है, क्योंकि इंडिया गठबंधन के मान लीजिए संयोजक हेमंत बाबू हैं, तो ना तो हेमंत बाबू ने कहा ना उनके प्रतिनिधि ने कहा। जैसे झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य हैं, सुप्रियो भट्टाचार्य का बयान आप लोगों ने रिकॉर्ड किया होगा, मैं तो देख रहा था न्यूज़ एटीन में या जो भी टीवी चैनल था मैं देख रहा था, वहाँ तो स्पष्ट वो बयान दे रहे थे कि ये तो हमने कभी कोई तय नहीं किया है, कभी हमने कहा नहीं है, ये कौन सा स्रोत से किसने बनाया, तो उन्होंने भी तो सब सब बातों को क्लियर किया था। और इसीलिए मैंने कहा कहा कि अभी जो माले ने अपना प्रत्याशी दिया है, इंडिया गठबंधन ने प्रत्याशी नहीं दिया है, इसलिए मैंने अपना कहा। और एक बात मैं आपको मैं और बताना चाहता हूँ कि माननीय hemant soren जी ने मुझे कहा कि भाई मुझे कोडरमा में एक अच्छा व्यक्ति चाहिए, जो व्यक्ति का पकड़ हो, जो जनता के साथ काम करता हो, मेहनती हो। तो पाँच साल के जो विधानसभा के कार्यकाल जो उन्होंने सामने चश्मदीद गवाह रहे हेमंत बाबू मेरे, उन्होंने कहा कि जयप्रकाश जी मैंने देखा है आपके पास जो योग्यता है, जो क्षमता है, आप जिस प्रकार से बातों की सूझबूझ रखते हैं, विधानसभा में बेबाक तरीके से बात रखते हैं, तो हमें तो ऐसा ही व्यक्ति चाहिए जो लोकसभा जाए और बात रखे। इसलिए हम तो चाहते हैं कि आप झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल हो जाइए और शामिल होकर के चुनाव लड़िए। तो मैंने कहा कि सर आ, हम तो जनता की सेवा करते हैं, हम विधायक बन के भी सेवा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नहीं, आपकी योग्यता के हिसाब से और मुझे मेरी भी आवश्यकता के हिसाब से हमें एक कोडरमा में अच्छा व्यक्ति चाहिए, इसलिए मेरा वादा है कि आप आइए और चुनाव लड़िए। तो उन्होंने इन बातों से जब मुझे आह्वान किया, मुझे प्रेरित किया, तब मैं सोलह नवंबर 2022 को ही झारखंड मुक्ति मोर्चा ज्वाइन किया और ज्वाइन करने के साथ ही उसी दिन से हम लगातार कोडरमा लोकसभा क्षेत्र के विभिन्न इलाकों में जाकर के संगठन का निर्माण भी करने लगे, हम गांव-गांव में बैठकें भी करने लगे, पार्टी का भी विचारधारा, झारखंड मुक्ति मोर्चा का विचारधारा और हमारे जो कार्य हैं सरकार की योजनाओं का लगातार चर्चा करके लोगों में लोगों को हम जगाते रहे, लोगों को जागरूक करते रहे। और आज उसी का फलाफल है, मैंने जो शुरुआती दौर में कहा कि आज उसी का फलाफल है कि कोडरमा लोकसभा क्षेत्र का चप्पा चप्पा इसी बात का इंतजार कर रहा है कि जब हेमंत बाबू ने जयप्रकाश जी को भेजा है कि आप चुनाव लड़ेंगे तो जयप्रकाश बाबू लड़ें और जीतें और ये हमारी सेवा करें, क्योंकि लोगों ने गांडे विधानसभा क्षेत्र में जब मेरा पाँच वर्ष का जो कार्यकाल रहा है, जो सेवा की अवधि रही है, वह अवधि बेमिसाल रही है। वो
अच्छा, इस पर आ रहे थे कि मतलब आप कह रहे हैं कि हेमंत बाबू ने, hemant soren ने आपको झारखंड मुक्ति मोर्चा में आने का न्योता दिया और उस वक्त ये आश्वासन दिया कि कोडरमा से आप प्रत्याशी होंगे आने वाले loksabha chunav में।
जी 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 हाँ, उन्होंने हाँ उन्होंने क्लियर कहा था कि आप आइए लड़िए। उसी के लिए उन्होंने आमंत्रण ही किया था कि आपको आमंत्रण ही इसी विषय पर मैं कर रहा हूँ कि आपको चुनाव आके लड़ना है और जीतना है और आपके परिवार ने भी बेहतर काम किए हैं। आपके अंकल छः बार सांसद रहे हैं, उनका इतिहास बहुत स्वर्णिम रहा है और मुझे पूरा विश्वास है उस इतिहास को आप दोहराएंगे। इन तमाम विषयों को उन्होंने मेरे सामने रखा था,
जिसके बाद आप भाजपा को छोड़कर झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल हुए।
जी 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 जी।
अच्छा, अभी कोडरमा में क्या माहौल है चुनाव का? क्योंकि आप तो बोल रहे हैं कि आप पिछले दो साल से वहां पर लगातार कैंपेन कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, अलग अलग गांव जा रहे हैं। एक तरफ जो माले के प्रत्याशी है या माले पार्टी है वो बता रही है माहौल उनका है इस बार, दूसरी तरफ भाजपा है जो बता रही है माहौल उनका है इस बार, आप बता रहे हैं माहौल आपका है इस बार। एक एक सही आंकड़ा निकल करके नहीं आ पा रहा है, तो क्या लगता है इस बार क्या होगा कोडरमा सीट में?
जैसे देखिए, चुनाव तो नेतृत्वकर्ता के योग्यता, क्षमता, उसकी विशेषता पर जीता जाता है, ये तो बातें होती है, कोई मास लीडर बन के आता है। और इस बारे में मैं बताना चाहता हूँ कि हमने जिस प्रकार से काम किया है, जिस प्रकार से भ्रष्टाचार जो रूपी आज जनता के सामने सबसे बड़ी समस्या है, हम भ्रष्टाचार से लड़ते रहे हैं, भ्रष्टाचार विरोधी व्यक्ति रहे हैं और लोगों का काम जिस प्रकार से गांडे में होता रहा है, तो ऐसा ही माहौल पूरे मैंने कोडरमा लोकसभा क्षेत्र के जो छः विधानसभा क्षेत्र पड़ते हैं, गांडे को छोड़ के पांच अन्य, तमाम जगहों पर जनता यही उम्मीद कर रही है कि जो जयप्रकाश जी ने गांडे में पाँच वर्षों का कार्यकाल दिखाया है, जिस प्रकार से विकास से लेकर के जनता को भ्रष्टाचार से दूर किया है, हमने अपने पाँच साल में हमने कह दिया कि कोई भी पदाधिकारी अगर भ्रष्टाचार करते हुए पाए जाएंगे तो उसे सजा होगी और हमने निगरानी रखा। हर कोई गरीब से गरीब जनता भी पदाधिकारी के पास गया तो उसका काम हुआ। एक बहुत ज़बरदस्त उपलब्धि गांडे विधानसभा क्षेत्र की जनता ने देखा और आज यही पूरा लोकसभा देखना चाहता है। तो ये
ये पूछ रहे थे कि चूंकि आपने दावेदारी, जैसे आपने बोले कि hemant soren उस वक्त आपको बताए, उसमें आपको वादा किए थे कि आपको कोडरमा से प्रत्याशी के रूप में झामुमो उतारेगा मैदान में, और जिस वक्त आपने झामुमो ज्वाइन कर लिया, अभी जब ये चुनावी माहौल शुरू हुआ और जिस वक्त इंडिया अलायंस के तरफ से प्रत्याशियों का चयन शुरू हुआ, उस वक्त झामुमो के किसी बड़े नेता या झामुमो के जो कोर कमेटी है उनसे बातचीत हुई इस मामले को लेकर के?
जी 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 हाँ, जैसे झारखंड मुक्ति मोर्चा के जितने भी सीनियर लीडर हैं, तमाम लोगों के सामने सारी बातें रखी गई, सारी बातें हम लोगों ने भी बताया है और पार्टी के तरफ से भी बातें रखी गई है। और इसीलिए मुझे भी तो पूरा विश्वास इस बात का है, क्योंकि सभी लोग जानते हैं, दुनिया जानती है कि हेमंत बाबू जो कहते हैं वो करते हैं। उन्होंने जनता के सामने भी जो विकास के वादे किए थे उनको पूरा करने का काम किया है और उन्होंने जिस प्रकार से कोडरमा लोकसभा को जीतने का जो संकल्प लिया था आ, मुझे आगे करके, तो मुझे मुझे विश्वास है। और अब अब तो केवल मुझे ही विश्वास नहीं है, पूरा कोडरमा लोकसभा क्षेत्र की जो जनता जो टकटकी लगा निगाह से देख रही है कि भाई जयप्रकाश बाबू प्रत्याशी होंगे, हमको उनको जिताएंगे, तो अब पूरे कोडरमा लोकसभा क्षेत्र की जनता को ये विश्वास है कि जो हेमंत बाबू ने कहा है वो करेंगे, उनका बात कभी टलता नहीं है। वो एक मजबूत विराट व्यक्तित्व के धनी व्यक्ति हैं और उनके बातों पर सभी को भरोसा है, विश्वास है और मुझे भी विश्वास है। और इसीलिए मैंने कहा कि अभी तो इंडिया गठबंधन ने अपना सीट शेयरिंग का कोई बात तो कहा नहीं है। इंडिया गठबंधन ने अभी तक अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा की नहीं है और जिस दिन भी इंडिया गठबंधन अपने प्रत्याशी के नाम का घोषणा करेगा उस दिन आप जरूर देखेंगे कि कोडरमा लोकसभा से झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी के रूप में जयप्रकाश वर्मा का ही नाम आएगा।
लेकिन आज माले के जो विधायक हैं और जो कोडरमा से प्रत्याशी हैं विनोद जी, उनसे बातचीत हो रही थी और उन्होंने कहा कि चूंकि इंडिया एक बड़ा गठबंधन है, इसमें बहुत सारे प्रत्याशी हो सकते हैं, तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि हर किसी को मौका शायद ना मिल पाए।
हाँ तो ठीक है, उनकी बातें हैं, कौन अपना बात कैसे कहता है वो अपने कहता है। पर मैं एक बात उन्हीं के बात पर मैं बताना चाहता हूँ कि इंडिया गठबंधन झारखंड ने कहा था कि हम लेफ्ट को एक सीट देंगे। सारे लेफ्ट जो हाँ तीन लेफ्ट हैं, लेफ्ट तीन हमने एक सीपीआई है, एक सीपीआई एमएल है, एक सीपीआई एम है, तो ये तीन पार्टियां झारखंड में लेफ्ट वाली हैं। तो शुरू में भी कहा गया था कि तीनों मिलकर के एक सीट बताओ भैया तुम लोग को देंगे, तो तीनों ने मिलकर के एक सीट नहीं बताया। ये तो आपस में लड़ रहे हैं। और यहाँ तक आपने देखा होगा कि सीपीआई ने चार प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है, चार और करने वाले हैं, तो ये सीपीआई ने तो एक नाम बताया नहीं। इस प्रकार से तो गठबंधन को उन्होंने तोड़ दिया। तो अब गठबंधन में कैसे आशा लगा के बैठे हुए हैं वे लोग? ये तो आश्चर्यजनक बात नहीं है।
अच्छा, इस बात पे वापस आ रहे थे कि अभी जो बोर्ड है जो तय कर रही है झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से कि किस प्रत्याशी को टिकट दिया जाए, उनमें से किसी नेता ने आपसे कुछ कहा, अभी बातचीत हुई, क्या बातचीत हुई, किसने कहा, क्या आश्वासन दिया?
देखिए, ये तो पार्टी के अंदर की बात है। जैसे बहुत सारी बातें हाइडन भी होती है, ज़रूरी नहीं कि हर बातें हम लोग आप लोग सामने शेयर करें। तो ये पार्टी के अंदर सभी वरिष्ठ लीडरों के सामने सारी बातें हैं, सारा विषय है और उन विषयों पर वो चर्चा करेंगे, डील करेंगे। और जनता और मुझे पूरा उम्मीद है कि इस बार कोडरमा लोकसभा से झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी के रूप में मैं आऊँगा और हम चुनाव जीत करके जनता को मैं उसी प्रकार का सेवा दूंगा जैसा मैंने गांडे में सेवा दिया है।
अच्छा, नाम मत बताइए कि किसने क्या बोला, खाली ये बता दीजिए पॉजिटिव है कि नेगेटिव है।
पॉजिटिव है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। तब तो मैं कह रहा हूँ हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। और रूल के हिसाब से भी कहता है, मैंने कहा ना कि लेफ्ट ने तो अपना वादा ही तोड़ दिया, लेफ्ट तो बिखर गए, लेफ्ट को एक देना था, यहाँ तो लेफ्ट तो आठ नौ नौ प्रत्याशी दे दिए, आठ तो सीपीआई दे दिया, एक माले दे दिया, तो नौ प्रत्याशी दे दिए, तब उसको फिर सीट शेयरिंग का मामला कहाँ उठता है, मामला ही खत्म हो जाता है। और अभी तक तो कोई सीट शेयरिंग की बात हुआ ही नहीं है। फिर भी मीडिया में जब बातें आती है तो मैंने मीडिया को आप ही लोग को स्पष्ट कर दिया, ये तो पार्टी आला कमान जब जरूर चर्चा करेंगे करेंगे, पर मैं आप लोगों के सामने मैंने तय कर दिया, बता दिया कि भैया आप तो रहे नहीं अपनी बात पर, आप तो प्रत्याशी देते जा रहे हैं। हो सकता है कि आज आपने आठ प्रत्याशी देने की बात की है, बाकी जो और छः प्रत्याशी घट रहे हैं, आप आने वाले दिनों में छः भी दे देंगे, चौदह का चौदह दे देंगे, तो आप तो चौदह का चौदह दे देंगे, चौदह आप सीपीआई दे देंगे, माले एक दे देगा, पंद्रह प्रत्याशी आपके हो जाएंगे।
अच्छा, ये तो हो गई कोडरमा लोकसभा की बात। गांडे में भी इस बार बाई इलेक्शंस होना है और पहले जो तस्वीरें आ रही थी, कल्पना सोरेन जो सभाएं कर रही हैं, छोटे-छोटे अलग-अलग गांवों में जा रही हैं, लोगों से मिल रही हैं, वहाँ आप भी साथ दिखे। जब वो दो दिन का जो दौरा था उनका, क्या माहौल दिखा गांडे विधानसभा में इस बार?
गांडे विधानसभा में अभी तो दो दिन का दौरा था और हम लोगों ने तीनों प्रखंड जो वहाँ तीन प्रखंड हैं, तीनों प्रखंड में हम लोगों ने उनकी बैठक कराई, जनसंपर्क भी हुआ, मीटिंग भी हुआ। तो लोगों में उत्साह है कि भाई कल्पना जी चुनाव लड़ने आ रही हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा के जो हेड हैं और कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत बाबू हैं, उनकी पत्नी है और जो व्यक्ति इस राज्य को नेतृत्व दे रहे हैं, तो इनके साथ संगठन और पूरा जनता साथ चलेगी। बहुत अच्छा माहौल है और बहुत अच्छा माहौल में उनका चुनाव होगा। तो मुझे मान लीजिए कि छप्पन हज़ार एक सौ पैंसठ वोट मिले थे, तो
आप ही के समाज से हैं,
तो वही बता रहा हूँ मैं कि जब मुझे इतने वोट मिले थे तो ठीक है, उसमें से कुछ जो उसके कैडर वोट होंगे तो कैडर वोट उसके पास वापस रहेगा, बाकी वोट जो मेरे प्रेम और विश्वास से मेरे साथ जो जुटे थे वो तमाम वोट जो है कल्पना जी के झोली में मैं डालने का कोशिश करूंगा, डालूंगा, अधिक से अधिक वोट डालूंगा। और उसके अलावा जो मान लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा ने जो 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 वोट जो वोट लिए थे, पैंसठ हज़ार वोट लिए थे, तो झारखंड मुक्ति मोर्चा वाला पैंसठ हज़ार वोट में तो कोई सेंधमारी होगा ही नहीं, वो तो पैंसठ का पैंसठ खड़ा रहेगा। और उसके अलावा और अन्य नए वोट भी जुटेंगे, जैसे जो वोट मेरे पास जो था छप्पन हज़ार एक सौ पैंसठ वोट, उसमें बीजेपी के कैडर वोट कुछ उनके पास बचेंगे ही बचेंगे, बाकी वोट हम लोग।
बाकी सब आपके पक्ष में वोट डालेंगे। ठीक है, तो ये चुनाव का माहौल है और जब जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आते जाएगा वैसे वैसे अलग-अलग मुद्दों पर नेता और मुखरता से अपनी बात रखेंगे। जब तक सभी सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा नहीं हो जाती, इसी तरह से लगातार अलग-अलग नेता अपनी टिकट की दावेदारी पेश करते रहेंगे। देखना ये होगा कि आखिर में जब इंडिया अलायंस के तरफ से सभी प्रत्याशियों की घोषणा हो जाएगी तो उनमें जयप्रकाश वर्मा का नाम होगा या नहीं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहें the Followup.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.